जैहिन, वेलकम टू सक्सस एकजिद तो आज सुबह से काफिय आपके डाउट आ रहे हैं जो आपका बी आरो गरिफ का ओफिसल वेब साइट है वहाँ से आपका SKT, स्टोर के पर टेकनिकल और ड्राइवे इंजिन स्टेटे के DES का जो रजल्ट है, वो आपका वेब साइट से हटा दिया गया है तो इसका क्या कारण है, क्यों यहाँ पर आपका जो रजल्ट है, वो हटाया गया है क्या अब आपके बरतिक कैनिसिल होगी, या फिर आपका एक्जाम कैनिसिल होगा क्या यहाँ पर आपका जो रजल्ट है वो दुबारे से जारी किया जाएगा जितने भी आपके डाउट आ रहे हैं वो सभी आप लोग ध्यान से सुनिएगा तो यह देखिएगा जो आपके बियारोगरिफ की ओफिसल वेब साइट है वो हमने यहाँ पर ओपन की हुई है तो जब आप थोड़ा सा नीचे की तरफ देखते हैं तो देखिएगा यहाँ पर आपको इसमें नीचे फोटोगराफी वीडियो कॉम्पिटेशन के नीचे आपका जो यहाँ पर रजल्ट आपका दिखाय गया था वो अब आपका हट चुका है तो क्या इसका कारण है वो सुनियेगा यह बिलकुल आपका कोई भी वज़ा नहीं है भरतिक के कैनिशलेशन से रजल्ट के दोबारा जारी होने से आपके एक्जाम के दोबारा कंड़क्ट होने से इस चीज़ का कोई लेंदिन नहीं है सेकेंड नोटिस देखेगा आपको बताया गया है कि यहाँ पर जो आपका SKT और DS का इजयाम केंशल हुआ था उसका रिजन क्या है नोटिस फॉर इन्फॉर्मिशन ओफ दा कंडिडिट्स फॉर दा पोस्ट ऑफ SKT और MSWDS अंडर ADVT 01-2021 यह आपका यहाँ पर देख सकते हैं जाती है जैसे के आपका SKT का बरते का जारी होना उसके एक्जाम का कंड़क्ट होना एक्जाम का रजल्ट आना या फिर आपकी बियाओर गरिफ की 02-2021 बरते का आउट होना वो सभी नोटिस इस वेप्लेट से आपके आउट हो चुके हैं इस आपका जो है इस चीज का आप यह है आपका वो ओफिशन नोटिफिकेशन जो कि आपका SKT और ड्राइवें इंजिन स्टेक्टिक का अभी भी आपके बियारो गरिफ की ओफिशल वेबसाइट पर अवेलेबल है यहाँ पर आपको यह चीज बताई गई है कि आपका 31 जनवरी 2022 को SKT और 7 फरवरी 2022 को जो आ आपका पोस्पन कर दिया गया है और क्यों किया गया है इसका रिजन आपको बताया गया था कोविट-19 तो यहाँ पर देखें कुछ दिनों के बाद आपका यह वन नोटिशन यह भी आपको वेबसाइट से हटा दिया जाएगा क्योंकि जितने में नोटिफिकेशन आपको पुरानी होते चले जाते हैं वो आपके वेबसाइट से हटा दिया जाते हैं तो ज़्यादा को टेंशन नहीं लेनी है यहाँ पर देखें आपका एक्जाम का जो कंसलेशन का की इस्यू बना हुआ हना उसमें आपको मुने पहले भी बताया था और अब भी बताते हैं कि और पुर्णे पुलिसे जब दोनों इस चीज़ के रिपोर्ट शोप देते हैं तब यहाँ पर कुछ आपका जो फाइनल डिसीजन है वो निकल के आएगा कि आपका जो एक्जाम है वो अगर यहाँ पर उसमें स्कैम जादा लेवल का हुआ है तो आपके एक्जाम को दो बा जाए गए है उनकी जगह आपका रिवाइस डिल्ट जो आउट किया जाए ओके अभी भी यहाँ पर आपका जो है कोई अपडेट नहीं है जो वेरिफिकर्शन वो यहाँ पर फिलाल में आपके रिनिंग है तो अभी इस बारे में यहाँ पर कोई आपको टेंशन नहीं लेन है और अगर कोई आपकी अपडेट होगे तो आपके साथ हम सेयर करते रहेंगे जुड़े रहेगा जैहिन